आज हम बात करेंगे bike ki chain की आवाज़ के बारे में कि क्या क्या रीज़न है bike की चेन से आवाज़ आने के। तो bike की चेन बहुत ही इरिटेटिंग साउंड होता है। अगर आपकी bike की चेन से आवाज़ आ रही है तो चलते हुए बहुत इरिटेट लगती है। तो आज हम मेन मेन इसके रीजंस के बारे में बात करेंगे कि क्या क्या रीज़न हो सकते हैं bike की चेन में आवाज़ आने के। तो सबसे पहला रीज़न है हमारी जो बाइक की चेन है ख़राब, गंदी हो। तो गंदी है तो हमें क्या करना है, इसको रेगुलर मेंटेन करना है उसके ये। दूसरा रीज़न है हमारा चेन से आवाज़ आने का, हमारी जो बाइक की चेन है वो लूज है। अगर बाइक की चेन लूज है तो हमारे क्या है, आवाज़ आएगी चलते हुए। तो इसकी एडजस्टमेंट यहाँ से होती है, किसी भी मैकेनिक से आप करा सकते हैं। तो आपकी बाइक की करेक्ट टाइटनेस होनी चाहिए। और तीसरा रीज़न है आपकी बाइक की जो चेन है वो ज़्यादा टाइट है। अगर ज़्यादा टाइट आपकी चेन होगी तो भी आपका इसके अंदर दिक्कत आएगी। तो हमें ज़्यादा टाइट चेन नहीं रखना है। इसके बाद मैं आपको दिखाना चाहूँगा, इसमें देखिएगा चेन के यहाँ पे एक रोलर, ये देखिए एक रबड़ की चीज़ होती है जिसके ऊपर से हमारी चेन जो है चलती है। अगर ये हमारा नहीं होगा तो नीचे एक ये रोड है, इस पे हमारी बाइक की चेन जो है बार बार लगेगी और उससे बहुत ज़्यादा नॉइस आती है। तो ये जो रेल है चेन को चलाने वाली, तो ये रेल आपकी कनेक्ट होनी चाहिए। अगर ये रेल कनेक्टेड नहीं है, इसमें ढंग से दिखाई नहीं दे रहा है आपको शायद, लेकिन यहीं पे लोकेट होती है, आप देख सकते हैं। तो ये भी है मेन। और एक लास्ट बच गया है जो हमारी चेन स्प्रोकेट ही आपकी ख़राब हो गई है तो आपकी आवाज़ आपकी बाइक में चेन में। इसलिए हमें क्या चाहिए मेन, ये एक रस्ट क्लीनर नाम से आते हैं, काफ़ी सारे प्रोडक्ट हैं। मैं ये नहीं कहूँगा कि बहुत महंगे, मोतुल का लो, ये लो, वो लो, काफ़ी महंगे महंगे प्रोडक्ट आते हैं। एक क्लीनिंग के लिए आता है, फिर एक लूब के लिए आता है। तो ये जो एक रस्ट क्लीनर कोई भी कोई भी कंपनी का लो, कोई जो दिक्कत नहीं है। तो इसमें क्या होता है, क्लीन्स प्रोटेक्ट्स लुब्रिकेट्स, यानी क्लीन भी करेगा, प्रोटेक्ट भी करेगा, लुब्रिकेट भी करेगा। और ये चेन इसका देखिए, इसके ऊपर छपा हुआ बियरिंग काफ़ी सारी चीज़ों में काम आता है। तो इसको हम ऑनलाइन अमेजन या फिर आप नॉर्मल किसी भी लोकल स्टोर से ले सकते हैं। तो इसको साफ़ करने के लिए, चेन साफ़ करने के लिए हम पहले इसका एक स्प्रे लगा देंगे हल्का सा। और क्या क्या चाहिए हमें, एक ब्रश ले लेंगे, पुराना यूज किया हुआ, नया मत लेना, नया लोगे तो क्या होगा, गालियाँ खाने को मिलेंगी घर वालों की कि नया ब्रश लिया था उसका भी आपने ख़राब कर दिया है। तो क्या करना है, हल्का हल्का इसके ऊपर ये एक पॉइंट होता है येलो, जो चेन का लिंक होता है, या फिर आप कोई भी मार्क बना सकते हैं, यानी कि यहाँ से स्टार्ट करके यहीं पे ख़त्म करना है। हल्का हल्का इसके ऊपर स्प्रे मारा मार देना है।
बस स्प्रे मार दिया है, जैसे ये येलो दोबारा आ गया है। अभी हमें क्या करना है, एक बार हमें ये जो यूज्ड ब्रश है इसके साथ हमें अच्छी तरह से इसको क्लीनिंग कर देना है, एक साइड से पहले, फिर बीच पीछे के हिस्से से। ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं बनाऊंगा, नहीं तो आप कहेंगे बोर कर दिया। और एक ये हमारे जो चेन स्प्रोकेट है इसको भी हम अच्छी तरह से साफ़ कर लेंगे। चेन स्प्रोकेट साफ़ करने के बाद ये नीचे वाला लिंक भी हम साफ़ कर लेंगे पूरा। एक बार ब्रश लगाने के बाद क्या करना है, एक बार एक कपड़ा लेना है और ये पूरा कपड़े के साथ इसको पोंछ देंगे। इसका जो भी ग्रीस है, जो भी गंदा चीज़ है, सब कुछ इसके अंदर सोख देंगे। इसके बाद क्या करना है, पूरा क्लीनिंग करने के बाद, पूरा ग्रीस निकाल लेने के बाद हमें क्या करना है, एक हल्का हल्का सा, बिल्कुल हल्का, ज़्यादा नहीं लगाएंगे, इसका दो चार ड्रॉप इसके अंदर जैसे एक बार डाल देना, थोड़ा घुमाना है, एक बार डाल मारना है, फिर घुमाना है, फिर मारना है, फिर घुमाना है, थोड़ा थोड़ा, यानी कि यानी कि जब ये चेन चलेगी तो हमारा पूरा लुब्रिकेट हो जाएगा इसी से। ज़्यादा नहीं देना है, ज़्यादा देंगे तो क्या होगा, आपके जो एलॉय व्हील्स हैं या फिर आपके हैं वो गंदे होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, क्योंकि इसके छींटे इसके ऊपर लगेंगे और ओवर हीट भी हो जाती है कई बार ज़्यादा लूब देने से। जी तो मेन मेन रीज़न यही है बाइक की चेन की आवाज़ के। तो सर्विसिंग कराते रहिए टाइम टू टाइम, हर सर्विसिंग में चेन की क्लीनिंग करते रहिए अपने आप से भी। और सर्विसिंग जब आप कराने जाओ पाँच छः महीने में तो अच्छी तरह से उस मैकेनिक से भी करवा लें। तो कैसा लगा वीडियो ज़रूर बताइएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को पूरा देखने थैंक यू, धन्यवाद, बाय बाय।